तो दोस्तों, आप लोगों के लगातार कमेंट आ रहे थे Delhi police head constable ministerial और ए डब्ल्यू वैकेंसीज़ के रिगार्डिंग, क्योंकि देखिए आप लोगों को जो जनरल ड्यूटी की वैकेंसियाँ होती हैं उसके बारे में सारी नॉलेज होती है, जैसे सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी हुई या कांस्टेबल की वैकेंसी हुई। लेकिन जो ये assistant wireless operator की पोस्ट आई है और आप लोग की HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के अंदर पोस्ट आई है, इसके बारे में आप लोगों को काफ़ी कम नॉलेज है, क्योंकि आप लोग के आसपास इस तरीके का कोई मिलेगा नहीं, काफ़ी कम वैकेंसीज आती हैं, चार पाँच पाँच साल में आप लोगों की वैकेंसी निकलती है। वहीं कांस्टेबल की और सब इंस्पेक्टर की बात करें तो हर साल वैकेंसी निकल जाती हैं। अब इसमें हम सबसे पहले हम कवर कराएंगे आप लोग की ए डब्ल्यू की पोस्ट की, यानी assistant wireless operator की क्या आप लोग की job profile है। उसके बाद हम आप लोग के HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की job profile के बारे में बताएंगे और आप लोग कंपेयर कर सकते हैं कौन सी job profile आप लोग के लिए बेहतर है। तो इसको हम जो आप लोग की वैकेंसी आई है ए डब्ल्यू के लिए, इसको हम ए डब्ल्यू बोलते हैं और TPO बोलते हैं, यानी teleprinter operator, कुछ भी कह सकते हैं आप लोग। दोनों आप लोग की सेम पोस्ट हैं, क्योंकि इनका वर्क प्रोफाइल ही ऐसा है कि ये वायरलेस पे भी काम करते हैं और साथ में टेली प्रिंटिंग, यानी आप इनको प्रिंट करके भी मीडिया पर पहुंचाना होता है, इस कारण से इसको TPO भी बोल देते हैं। job profile की बात करें कि क्या job profile है इसकी, तो सबसे पहले देखिए job profile में हम बात करेंगे आप लोग की, तो ये इसका जो वर्क है वो wireless operator का वर्क है, यानी जो जितना भी काम होता है वो wireless operator का वर्क है इनका। ड्यूटी टाइम जो है आप लोग की जो है सिटिंग जॉब है ये, और ड्यूटी टाइमिंग तीन शिफ्टों में डिवाइड किया जाता है, यानी छः छः ओवर की और बारह ओवर की आप लोगों की शिफ्ट होती है। तो ये तीनों शिफ्ट आप लोगों की इंटरकनेक्ट चेंज होती रहती है। तो किस तरीके से चेंज होंगी वो समझिएगा। जैसे आप लोग की अगर सोमवार को ड्यूटी आठ से दो होती है, यानी एट ए एम से लेकर टू पी एम ड्यूटी होती है, तो आप लोगों को ट्वेंटी फोर आवर्स का जो है यहाँ दो पी एम के बाद ट्वेंटी फोर आवर्स का रेस्ट होता है इसके अंदर। और उसके बाद अगले दिन जो आप लोग की ड्यूटी आएगी वो आप लोग की दो पी एम से शुरू होगी और वो एट पी एम तक रहेगी, और फिर ट्वेंटी फोर आवर्स का रेस्ट हो जाएगा। उसके बाद आप लोग की जो नेक्स्ट ड्यूटी आएगी वो आप लोग की आएगी एट पी एम से लेकर एट ए एम तक। ये नाइट की ड्यूटी होती है, ये ट्वेंटी फोर आवर की ड्यूटी होती है, और बाकी सब छः छः घंटे की ड्यूटी होती है। लेकिन ये ट्वेंटी फोर आवर्स की भी छः घंटे के बराबर ही होती है, क्योंकि इसके अंदर आप लोग नाइट के अंदर कॉल कम आती हैं, ऑपरे कम वर्क होता है और नाइट में काफ़ी समय मिल जाता है, तो इस कारण से इसकी ड्यूटी ट्वेंटी फोर आवर्स की बनाई जाती है। अब आगे बात करते हैं कि आप लोग की जो इसकी सैलरी है वो क्या है। तो ये HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की जॉब है, यानी इसकी जो, जो पैकेज है, सैलरी पैकेज है, वो आप लोगों का बेसिक सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ है इसके अंदर, और वही आप लोग HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के अंदर है। सैलरी स्लिप मैं आप लोगों को शो कर दूंगा दोनों की।
अब हम आ जाते हैं HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के ऊपर कि HEAD CONSTABLE MINISTERIAL का क्या वर्क है, क्या प्रोफाइल है। तो HEAD CONSTABLE MINISTERIAL का ऑफिशियली वर्क है, ऑफिस का काम होता है मोस्टली इसके लिए। और जो इसका टाइमिंग होता है, वो जो ऑफिस का टाइमिंग होता है वो ही इसका टाइमिंग होता है, यानी साढ़े नौ से लेकर जो दिल्ली के अंदर ऑफिस की टाइम है दिल्ली पुलिस की, वो साढ़े नौ से छः पी एम तक है। तो ये आप इनका टाइमिंग होता है जो आप लोगों का Delhi Police HEAD CONSTABLE का है। ज़्यादातर इनकी ड्यूटी जो है वो हेडक्वार्टर के अंदर ड्यूटी होती है। और जो ऑफिशियली जॉब है, सिटिंग जॉब है, दोनों चीज़ इसके ये भी आप लोगों की सिटिंग जॉब है और ये भी आप लोगों की सिटिंग जॉब है, दोनों सिटिंग जॉब है। बस ये जो ज़्यादा ऑफिशियल वर्क होता है इसके अंदर, इसके अंदर वर्दी जो होती है वो पहननी होती है, वर्दी इसके अंदर पहननी होती है, इसके अंदर वर्दी नहीं पहननी होती है। सिर्फ चार ओकेशन होते हैं जिसमें वर्दी पहननी होती है और वो ओकेशन तो सभी एम्प्लॉयज़ को फॉलो करने होते हैं, जैसे पंद्रह अगस्त, छब्बीस जनवरी, तो ये चार ओकेशन होते हैं जिन पे जो है वर्दी पहननी होती है। और नेक्स्ट बात करें इसका जो जो छुट्टियों की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को सैटरडे संडे का ऑफ होता है, सैटरडे का भी ऑफ होता है, संडे का भी ऑफ होता है। और जो गैजेटेड ऑफिसर्स के जितने भी ऑफ होते हैं सभी इनको मिलते हैं हॉलीडेज़। और यहाँ पर ऑफ की बात करें तो वीकली एक ऑफ होता है, ये डिपेंड करता है कि कब आप लोग को वीकली ऑफ होएगा, ये डिपेंड नहीं करता कि सैटरडे रहेगा संडे रहेगा, वो वहाँ के मुंशी पर या फिर जो आप जो भी अधिकारी होगा उस पर डिपेंड करता है ए डब्ल्यू में। और जो HEAD CONSTABLE MINISTERIAL है इसका फिक्स होता है सैटरडे संडे का ऑफ और गैजेटेड हॉलीडेज। अगर कोई काम आ जाता है तो बुला लेते हैं, वरना ये आप लोग के वीकली ऑफ होते हैं इसके अंदर। अब यहाँ पर आप लोग की हम बात कर लेते हैं सैलरी की, क्योंकि अब से सबसे इम्पोर्टेंट टास्क आ गया है सैलरी क्या मिलती है इसके अंदर। तो देखिए ये आप लोग की ऑफिशियली वर्क है और HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की बात कर रहे हैं हम, तो HEAD CONSTABLE का जो बेसिक पे है वो आप लोगों को मिलेगा। बेसिक पे HEAD CONSTABLE का जो होता है वो आप लोगों का पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये होता है। और इसके ऊपर आप लोगों को डीए मिलता है जो सेवनटीन परसेंट है अभी, और वो आप लोगों का मिलता है तैंतालीस हज़ार, तो माफ़ कीजिएगा चार हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये। एच आर ए जो होता है दिल्ली के अंदर, दिल्ली का एच आर ए मिलता है चौबीस परसेंट, ये आप लोग का हो गया छः हज़ार एक सौ बीस रुपये। फिर टी ए मिलता है इसमें, और टी ए मिलता है आप लोग का छत्तीस सौ प्लस डी ए, तो ये आप लोग का छत्तीस सौ पर डी ए लगेगा, तो ये आप लोग का हो जाएगा चार हज़ार दो सौ बारह रुपये। टोटल बात करें टोटल सैलरी की, तो टोटल सैलरी आप लोग की बनती है इसके अंदर चालीस हज़ार एक सौ सड़सठ रुपये की। लेकिन इसके अंदर कुछ डिडक्शंस होते हैं, डिडक्शन होगा एन पी एस प्लस आप लोग का, इस पर भी आप लोग का डी ए होता है। तो ये आप लोगों का जो टोटल डिडक्शन होगा वो दस परसेंट होगा एन पी एस जो होता है, ये आप लोगों को उनतीस सौ और चौरासी रुपये टोटल डिडक्शन हो जाएगा इन दोनों का मिलाकर। तो ये आप लोगों का टोटल डिडक्शन होगा इसके अंदर।
और आप लोगों की सैलरी जो बन जाएगी वो सैंतीस हज़ार एक सौ तिरासी रुपये बनती है। तो टोटल ये होता है work profile head constable ministerial का और ए डब्ल्यू यानी assistant wireless operator का। अब आप लोग का जो भी सूटेबल होता है, जो भी आप लोग को अच्छा लगता है वो आप लोग चेक कर सकते हैं। और अगर प्लस पॉइंट में बात करूँ तो अगर हेड कॉन्स्ट ए डब्ल्यू को मैं अगर टेन में से एट पॉइंट दूँ तो जो आप लोग के टेन में से नाइन पॉइंट इसको दूँगा। प्लस एक पॉइंट ज़्यादा है इसके HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के। काफ़ी अच्छी जॉब होती है head constable ministerial. A W A W या teleprinter operator भी अच्छी जॉब है, लेकिन इसमें वर्क प्रोफाइल ज़्यादा होता है, वर्क ज़्यादा होता है, लगातार कॉल अटेंड करना होता है, फिर उनको टेली प्रिंटिंग करना होता है और लगातार सूचनाएं प्रोवाइड करानी होती है। और HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता है, साफ सिर्फ टाइपिंग का वर्क है, ऑफिशियल वर्क होता है, वर्दी नहीं पहननी होती है। और आप लोग को वीकली और रेस्ट तो मिलते ही रहते हैं, सैटरडे संडे का वीकली दो रेस्ट होते हैं और वहीं अगर ए डब्ल्यू में एक वीकली रेस्ट होता है। तो ये आप लोग की वर्क प्रोफाइल हो गई। टोटली वर्क आप लोगों का दिल्ली के अंदर होगा, क्योंकि आप लोग Delhi Police के अंदर ए डब्ल्यू ओ और HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के अंदर जो है अपॉइंट हो रहे हैं। और इनकी ट्रेनिंग ज़्यादा टफ नहीं होती है, काफ़ी स्मूथ ट्रेनिंग होती है। तो ये आप लोगों का टोटल वर्क प्रोफाइल हो गया। आप लोग किसी भी टॉपिक पर अगर आप लोग डिफरेंस चाहते हैं तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी इस बात का आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में रिस्पॉन्स दे सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके।